Hello friends, I am Bhani Ram Dall. Welcome in online agriculture e platform. एक बार फिर से शानदार सेशन के साथ आप लोगों का स्वागत है। और हमने पिछले सेशन में बात की थी confusing agriculture and horticulture variety now easy, यानी जो नाम में एक दूसरे से मिलती जुलती वैरायटियां हैं जिनमें आप अक्सर कंफ्यूज होते हैं और एग्जाम में वो ही वैरायटी पूछी जाती है जिसमें स्टूडेंट जनरली कंफ्यूज होता है। पार्ट फर्स्ट में मैंने आपको कुछ वैरायटियां बताई थी, अब अपने बात करते हैं इस पार्ट सेकंड में कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटी की। और इन वैरायटियों को आपको अच्छे से याद करके चलना ही चलना है, क्योंकि नहीं तो एग्जाम में कोई ना कोई आप वैरायटी गलत कराओगे। और आपको पता हो, अगर कोई चीज अपवाद होती है, एक्सेप्शन होती है या फिर कंफ्यूजिंग होती है, वहां से क्वेश्चन पुट होता है, एग्जामिनर भी वहीं से क्वेश्चन निकालने की कोशिश करता है। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं सदाबहार वैरायटियों की। बहुत सारी वैरायटियां हैं जिनके साथ सदाबहार नाम जुड़ा हुआ होता है। तो सबसे पहले वैरायटी है सदाबहार। देखिए, जो सदाबहार वैरायटी है वो मैंगो की न्यू रिलीज वैरायटी है, इंपॉर्टेंट वैरायटी है, शानदार वैरायटी है। सदाबहार राउंड द ईयर फ्रूटिंग देती है। साल में तीन सीजन है, तीनों ही सीजन में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती है, इसलिए इसका नाम रखा गया है सदाबहार। ठीक है, और सदाबहार जो वैरायटी है वो कोटा नानता एक जगह है कोटा की, नानता कोटा के एक किसान है, कोटा राजस्थान के एक फार्मर है, किसान है किशन सुमन, उन्होंने विकसित की है। और ये मैंगो की ऐसी पहली वैरायटी है जो राउंड द ईयर फ्रूटिंग देती है, पूरे साल फलन देती है। इस बात के लिए इन्हें राष्ट्रपति अवार्ड भी मिला था। एक फार्मर है ये, और इनके नाम से ये वैरायटी पेटेंट है। और नेशनल सप्लायर, यानी इस वैरायटी के जो पौधे तैयार करके पूरे इंडिया में जो प्रोवाइड करवाएगा, नेशनल जो इसके डिस्ट्रीब्यूटर है, जो नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर है वो भी किशन सुमन है। और ये वैरायटी किशन सुमन के नाम से पेटेंट है। और ये राजस्थान की मैंगो की पहली ऐसी वैरायटी है जो पेटेंट है। सदाबहार मैंगो बाय श्री किशन सुमन, है ना। और पूरे साल ये क्या है, फ्रूटिंग देती है और इसकी हाइट बहुत छोटी होती है। किचन गार्डनिंग के लिए भी बेस्ट वैरायटी है, सूटेबल वैरायटी है। ऑर्चार्ड में हाई डेंसिटी प्लांटिंग, जैसे आपने आम्रपाली पढ़ी होगी ना, उसकी तरह ये हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए भी शानदार वैरायटी है। नेक्स्ट है पूसा सदाबहार, वो थी सदाबहार, ये है पूसा सदाबहार, टमाटर की वैरायटी है, चिल्ली की वैरायटी है और क्लस्टर बीन यानी ग्वार की वैरायटी है। पूसा सदाबहार टोमेटो टमाटर की वैरायटी है, चिल्ली मिर्च की वैरायटी है और क्लस्टर बीन, क्लस्टर बीन बोले तो ग्वार, तीनों की वैरायटी है। टमाटर के अंदर ये वैरायटी तीनों ही सीजन में लगाने के लिए उपयुक्त है, समर, विंटर और रेनी सीजन तीनों के लिए, खरीफ रबी जायद तीनों के लिए सुटेबल है। चिल्ली के अंदर पुसा सदाबहार पेरनियल वेराइटी है, राउंड द ईयर क्या है, इससे फ्रूटिंग मिलती है। क्लस्टर बीन यानी ग्वार, ग्वार की जो पुसा सदाबहार वेराइटी है वो खरीफ और जायद दोनों के लिए सुटेबल है, यानी समर और रेनी सीजन यानी ग्रीष्म ऋतु और वर्षा ऋतु दोनों के लिए सुटेबल होती है पुसा सदाबहार। टोमेटो की भी है, चिल्ली की भी है और क्लस्टर बीन की है। अब ये मत बोलना कि पुसा सदाबहार आ गई और ऑप्शन में टमाटर भी है, चिल्ली की है, तो कौन सी करें जी। अगर उपरोक्त दोनों है तो ठीक है, ऐसा नहीं है तो कोई सी भी एक अटेम्प्ट कर दो, क्वेश्चन हटेगा, क्वेश्चन फाइनलाइज नहीं होने वाला है। नेक्स्ट है पंजाब सदाबहार। पंजाब सदाबहार रिज गार्ड, रिज गार्ड बोले तो आ, जो अपने लसदार तोराई होती है ना, तोराई जिसमें धारियां होती है, उसकी वैरायटी है एक तो पंजाब सदाबहार। दूसरी वैरायटी है ब्रिंजल यानी बैंगन की है, और ये shoot and fruit fruit borer, shoot and fruit borer यानी आ, तना व फल जो भेदक कीट होता है, तना व फल भेदक कीट होता है, उसके प्रति सहनशील भी होती है। पंजाब सदाबहार लसदार तोराई रिज गार्ड की वैरायटी है, साथ ही साथ ब्रिंजल यानी बैंगन की भी वैरायटी है, और ये सूट एंड फ्रूट बोरर यानी तना व फल छेदक के लिए भी सहनशील होती है। नेक्स्ट है बिदाना सदाबहार। बिधाना सदाबहार जो वैरायटी है वो काउपी की वैरायटी है यानी चौमला की वैरायटी है, बुसी झाड़ी नुमा वैरायटी है। इसके अलावा ये जो चौमला में लगने वाला एफिड होता है उसके लिए रेसिस्टेंट वैरायटी है। नेक्स्ट है सदाबहार। सदाबहार जो एक वैरायटी है वो ग्लेडुलस की भी है और सदाबहार वैरायटी मैंगो की भी है। सदा सदाबहार वैरायटी ग्लेडुलस की भी है और सदाबहार वैरायटी मैंगो की भी है, याद रखिएगा। साबोर सदाबहार बहुत ही important variety, new release variety है, है ना। बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी साबोर की बात हो रही है तो साबोर सदाबहार बिहार से रिलीज होने वाली वैरायटियां होती है। साबोर सदाबहार ब्रिंजल की वैरायटी है, बैंगन की वैरायटी है, हाई टेम्परेचर के लिए टॉलरेंट होती है, हाई टेम्परेचर के लिए टॉलरेंट होती है। फटाफट हम बात कर लेते हैं दोबारा से। सदाबहार मैंगो और ग्लेडुलस, आम और ग्लेडुलस की वैरायटी है। पुस्सा सदाबहार टमाटर की वैरायटी है, मिर्च की वैरायटी है और ग्वार की वैरायटी है, टोमेटो, चिल्ली और क्लस्टर बीन। पंजाब सदाबहार रिज गार्ड, लसदार तोराई और ब्रिंजल यानी बैंगन की वैरायटी है। बिदाना सदाबहार वैरायटी काउपी की यानी चमला की है। वहीं पे सदाबहार वैरायटी मैंने मैंगो के साथ बताई, ग्लेडुलस की है। साबोर सदाबहार एक इंपॉर्टेंट वैरायटी है, बैंगन की वैरायटी है और ये हाई टेम्परेचर के लिए टॉलरेंट होती है, अधिक तापमान के प्रति सहनशील होती है। नेक्स्ट हमने सदाबहार वैरायटियों की बात की, अब बहार वाली वैरायटियों की बात करते हैं। वो सदाबहार थी, अब बहार वाली वैरायटियों की बात करते हैं।
पंत बहार, पंत गोविंद बल्लभ पंत जो यूनिवर्सिटी है वहां से रिलीज होने वाली वैरायटियां होती है। पंत बहार टोमेटो की, टमाटर की वैरायटी है। पुस्सा बहार अफ्रीकन मेरीगोल्ड, अफ्रीकन गेंदे की वैरायटी है। पुस्सा बहार अफ्रीकन मेरीगोल्ड यानी अफ्रीकन गेंदे की वैरायटी है। अर्का बहार, अर्का बहार जो वैरायटी है लौकी यानी बोटल गार्ड की वैरायटी है। अर्का बहार बोटल गार्ड की वैरायटी है। काशी बहार, काशी बहार जो है वो बोटल गार्ड की वैरायटी है, बोटल गार्ड की वैरायटी है। एंथ्राक्नोज के लिए टॉलरेंट होती है, downy mildew, Cercospora leaf spot इनके लिए भी टॉलरेंट होती है। यानी एंथ्राक्नोज, डाउनी मिल्ड्यू यानी तुलासीता और सर्कोस्पोरा लीफ स्पॉट यानी सर्कोस्पोरा पत्ती धब्बा रोग इनके लिए सहनशील होती है काशी बहार। लौकी की वैरायटी है और ये एंथ्राक्नोज, तुलासीता और सर्कोस्पोरा पत्ती धब्बा रोग इनके लिए सहनशील होती है जो काशी बहार है। पिछला लेक्चर आप जरूर देखिए, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कौन से नाम वाली वैरायटी कहां से रिलीज होती है, जैसे अर्का आईआईएचआर से, काशी आईआईवीआर से, Indian Institute of Vegetable Research से। तो ये बातें मैंने फर्स्ट पार्ट के अंदर आपको बता दी थी। नेक्स्ट है पंजाब बहार। पंजाब बहार ब्रिंजल की वैरायटी यानी बैंगन की किस्म है। उसके अलावा इसकी बात करें तो इसके जो फल होते हैं वो राउंड होते हैं, गोल गोल बैंगन वाली किस्म है पंजाब बहार जो है। बसंत बहार ग्लेडियोलस की वैरायटी है, बसंत बहार ग्लेडियोलस की वैरायटी है। कंचन बहार और दुर्गा बहार, कंचन बहार और दुर्गा बहार ये ग्वार की वैरायटी है, क्लस्टर बीन की वैरायटी है, ठीक है। कुफरी बहार, नाम से ही पता लग गया होगा, कुफरी बहार जो वैरायटी है हाइब्रिड वैरायटी है, आलू की वैरायटी है। Kufri Himachal Pradesh आ, Central Potato Research Institute CPRI से विकसित की गई है, हाइब्रिड है ये। कुफरी रेड और जिनेकी जो वैरायटी है उनके क्रॉस से तैयार की गई है। और वाट, एक आलू में रोग लगता है वाट, मस्या रोग जिसको बोलते हैं, उसके प्रति सहनशील होती है। नेक्स्ट है शरद बहार। शरद बहार जो वैरायटी है वो क्लस्टर बीन यानी ग्वार की वैरायटी है और सर्दियों में लगाने के लिए, हल्की सर्दियों में लगाने के लिए उपयुक्त होती है। वैसे ग्वार सर्दियों में लगता नहीं है, लेकिन ये सर्दियों में लगाने के लिए बढ़िया वैरायटी है। फिर से एक बार रिपीट करते हैं, पंत बहार टोमेटो टमाटर की, पुस्सा बहार अफ्रीकन मेरीगोल्ड अफ्रीकन गेंदे की, अर्का बहार बोटल गार्ड लौकी की, काशी बहार बोटल गार्ड की यानी लौकी की। ये जो काशी बहार है ये कई रोगों के लिए सहनशील होती है, जैसे एंथ्राक्नोज डाउनी मिल्ड्यू यानी तुला सीता, सर्कोस्पोरा लीफ स्पॉट यानी पत्ती धब्बा रोग, इनके लिए सहनशील होती है। पंजाब बहार ब्रिंजल की वैरायटी है, बैंगन की, गोल बैंगन वाली। बसंत बहार ग्लेडियोलस की वैरायटी है। कंचन बहार और दुर्गा बहार ग्वार क्लस्टर बीन की वैरायटी है। कुफरी बहार आलू की हाइब्रिड वैरायटी है और शरद बहार क्लस्टर बीन की वैरायटी है यानी ग्वार की वैरायटी है। नेक्स्ट अपने बात करें कुछ बहार के आसपास वाली, पहले सदा बहार फिर बहार और बीच की सी भी कुछ देखने को मिल जाती है।
जैसे मैं बात करूं पुस्सा नव बहार, पुस्सा नव बहार जो वेराइटी है वो क्लस्टर बीन की है, ग्वार की है, नव बहार लगा हुआ है इसमें। महमूद बहार, महमूद बहार जो वेराइटी है वो मैंगो की वो पहली हाइब्रिड है जो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से विकसित की गई थी, बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी साबौर से विकसित की गई थी। इसको हम प्रभा शंकर के नाम से ज्यादा जानते हैं। किस नाम से ज्यादा जानते हैं? प्रभा शंकर के नाम से ज्यादा जानते हैं। महमूद बहार बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की पहली हाइब्रिड है, ठीक है, तो ये साबौर से विकसित की गई है। नेक्स्ट अब अपने उन्नति वाली बात करते हैं। उन्नति वाली कौन कौन सी वैरायटी हैं जो आपको कंफ्यूज करती है? अर्का उन्नति, अर्का उन्नति जो वैरायटी है ये ब्रिंजल की वैरायटी है, बैंगन की वैरायटी है, हरे बैंगन की वैरायटी है, लंबे बैंगन की वैरायटी है। काशी उन्नति, काशी उन्नति है वो चंवला की यानी काउपी की वैरायटी है। वहीं पे हिसार जो उन्नत है, उन्नति नहीं उन्नत है, हिसार उन्नत वैरायटी भिंडी की, ओकरा की वैरायटी है। और पुस्सा उन्नति, पुस्सा उन्नति जो वैरायटी है वो लोग ग्लेडियोलस की वैरायटी है, जो ग्लेडियोलस पुष्प होता है उसकी वैरायटी होती है। तो ये कुछ वैरायटियां जिनके नाम काफी सिमिलर है और जो आपको एग्जाम में काफी कंफ्यूज कर देती है। इसी तरह की वैरायटियां नेक्स्ट तीसरे सेशन में भी लेके आएंगे। अभी तक मैं दो सेशन करवा चुका हूं। अगर आप ये सेशन देख रहे हैं तो फर्स्ट सेशन जरूर देखिए, क्योंकि उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें भी आपको साथ-साथ में बताई गई थी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और जिनने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है बिना देरी करते हुए सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।